नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आपने अपने घर या आस पड़ोस में अक्सर ऐसे देखा होगा कि जिन लोगों की उम्र 40 से ज़्यादा हो जाती है, फिर चाहे वो महिला हो या पुरुष, उनको कमजोरी की शिकायत होती रहती है। उनकी मामूली गतिविधियों के कारण उनके हाथ पैरों की हड्डियों से कट-कट की आवाज़ें आने लगती है। 40 की उम्र के बाद ऐसा होना स्वाभाविक है, क्योंकि शरीर में कैल्शियम की कमी होने लगती है, जो किसी भी व्यक्ति के लिए हानिकारक सिद्ध हो सकती है। दरअसल कैल्शियम की कमी के कारण हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती है और मामूली सी चोट आपके फ्रैक्चर का कारण बन सकती है। दोस्तों 40 की उम्र के बाद कैल्शियम की कमी के कारण हड्डी भी बहुत देर बाद जुड़ पाती है। यही कारण है कि डॉक्टर 40 के बाद लोगों को दूध सहित डेयरी उत्पाद अधिक खाने की सलाह देते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ कुल मिला के ऐसे तरीके बताने वाले हैं जो खास तौर पर जिन महिलाओं और पुरुषों की उम्र 40 से पार हो गई है, जिनमें कैल्शियम की कमी हो जाती है, हड्डियाँ उनकी कमज़ोर हो जाती है, तो इन तरीकों को फॉलो करके खास तौर पर 40 उम्र से ज़्यादा उम्र के पुरुष और महिलाएँ अपनी कैल्शियम की कमी को दूर कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं वो तरीके कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला तरीका है कि आपको कैल्शियम युक्त पदार्थों का सेवन करना है। जी हाँ, अगर आप नियमित रूप से कैल्शियम युक्त पदार्थों का सेवन करेंगे तो ये आपके संपूर्ण स्वास्थ्य के साथ-साथ आपके दांतों और हड्डियों के लिए भी बहुत फायदेमंद साबित होगा। दोस्तों, अंडे और मछलियों का सेवन करें। जी हाँ, रोजाना या नियमित रूप से अंडे और मछली का सेवन आपके लिए कैल्शियम की कमी को पूरा करने में बहुत फायदेमंद है। इसलिए दिन में कम से कम दो अंडे जरूर खाएं। कच्चे अंडे को दूध में मिलाकर अगर सेवन करते हैं तो हड्डियां मजबूत बनेगी। इस विधि का सेवन करके आप कुछ ही दिनों में अपने स्वास्थ्य में काफ़ी फर्क महसूस कर सकते हैं। अगला तरीका है दोस्तों, जो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि नियमित रूप से एक्सरसाइज करनी है। शरीर को स्वस्थ रखने में एक्सरसाइज की बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका होती है। अगर आप नियमित रूप से एक्सरसाइज करेंगे तो आपकी हड्डियों में किसी भी प्रकार की अकड़न नहीं होगी। नियमित रूप से एक्सरसाइज करने पर हड्डियां लचीली रहती है और हड्डियां चोट लगने पर जल्दी टूटती नहीं है। इसके अलावा दोस्तों, एक बात का और ध्यान रखना है कि आपको पर्याप्त मात्रा में विटामिन डी लेते रहना चाहिए। अगर आप रोजाना सुबह 15 से 20 मिनट के लिए धूप में टहलेंगे तो आपके शरीर में कभी भी विटामिन डी की तो कमी नहीं होगी। हड्डियों को मजबूत रखने में विटामिन डी बहुत अहम होता है और आपको हड्डियां मजबूत रखने में मदद मिलती है। दोस्तों, विटामिन डी युक्त खाद्य पदार्थों और सप्लीमेंट का भी सेवन आपकी हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करेगा, तो इनका भी सेवन आप जरूर करें। इसके अलावा दोस्तों, भरपूर रूप से विटामिन्स का सेवन करें। शरीर में कैल्शियम की कमी के साथ साथ जरूरी विटामिन्स जैसे कि पोटेशियम, मैग्नीशियम की कमी हड्डियों को कमज़ोर बनाने का काम करती है। इसलिए ऐसे फूड्स का आपको सेवन करना है जो आपको पर्याप्त मात्रा में सभी जरूरी तत्व प्रदान कर सकें।
तो दोस्तों, ये थे वो कुल मिला के कुछ ऐसे तरीके जो कि बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदा पहुंचाएंगे। अगर आप इन स्टेप्स को फॉलो करते हैं, इन उपायों को फॉलो करते हैं, तो 40 की उम्र के बाद भी आपकी कैल्शियम की कमी दूर होगी और हड्डियां मजबूत होगी और हड्डियों की कमजोरी को पूरी तरीके से आप दूर कर पाएंगे। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की एक और महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी लोगों के लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों।